तो एक शेल का स्ट्रक्च्च्राइशन कैसा होता है किस किस तरह की सेल्स होती है क्या शेप होता है क्या साइज होता है आप यह जानने में उत्सुख होंगे तो आप अगर ध्यान से देखें तो आपके चारों तरफ जो है हम इसको कुछ सेल्स ऐसी होती है जैसे आपने ओनियन सेल देखा होगा उसको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की जरूरत होती है वहीं आपने जब ब्लड स्मीर देखा होगा तो उसके अंदर आपने इसमौों इसमौधी बूलते हैं फट्स होती है वह अलग साइस के होती है इसी तरह से हमारा जो नियूराउन होता है उसका उसका शाइस अलग होता है उसी तरह से मुसल सैयसि होटोग वह होती है simil nucleus की होती है यू दो होथीं वह बैक ऑन के शेb की रोटी है और ऐकोंन क सबसे बड़ा एक लिविंग सेल देखा गया माना जाता है तो एन ऑस्ट्रिच एग इस दा लाजेस्ट सेल कंसिडर नाउ युकेरियोटिक सेल्स को आप अच्छी तरीके से समझ गए हैं आपने उनके डिफेंस को समझ लिया कैसे दिखाई देते हैं उनके अंदर पाए जाने वाले जो कॉम्पोनेंट्स होते हैं वह आपने पढ़ लि जिसको पुम्पोनेंग भी बोलते हैं दूसरा नुकलिस और तीसरा सइट्पलाजम तो आल उखें युकेरियोटिक सेल्स थे प्सेस थ्री में प्हूंपोनेंट्स नमब वन सेल्म एम्प्लाजम अर फ्लासममेम्प्रेन नमब्र2 नुकलिस और थिसरा सइट्रपलाजम लि we will be talking about more in detail. बच्चों यहां पर इसमें आप क्या देख रहे हैं? Here you see the cell structure at a glance. यानि कि हम पूरे cell का एक उसका ओवर्विव जो अंदर cell के अंदर, eukaryotic cell के अंदर, क्या-क्या structures हमें देखने को मिलते हैं या मिल सकते हैं, अगर हम electron microscope के अंदर हम cell को study करें, तो उसके बारे में यहां पर एक at a glance overview organelles का या उसके structure का यहां पर दिखाया आए गया है इस diagram के द्वारा. यहां पर आप देख रहे हैं, cell जो है, उसके तीन components जो भी हमने पीछे वाले slide में पढ़ा, कि cell के तीन components होते हैं, उनके बारे में यहां पर दिखाये गए हैं, यह तीन components कौन-कौन से पढ़े थे हमने, cell membrane या plasma membrane और cell wall जो की केवल plant cells के अंदर present होती है, और animal cells के अंदर absent पाई जाती है, तो plasma membrane इस तरह से अगर हम animal cells की बात करें, तो plasma membrane या cell membrane जो है वो out है, जबकि plant cells के अंदर plasma membrane या cell membrane के उपर एक cell wall भी पाई जाती है, जो की cellulosic material की बनी होती है दूसरा component जो हमने पढ़ा था वो था nucleus और तीसरा पढ़ा था cytoplasm तो plasma membrane के बारे में हम पूरी अभी इसकी detail study जो की singer और निकलसन ने जो fluid mosaic model दिया था plasma membrane का उसके बारे में हम detail में बात करेंगे अभी आगे इस chapter में इसके बारे में इसके बारे में इसके बाद हम बात करेंगे nucleus की तो nucleus के जो components हमने अभी पीठे भी पढ़े थे एक दफे दो रिवाइस कर लेते हैं nucleus के components या nucleus किन किन चीजों से मिलके बना होता है let us go through this nucleus or a typical eukaryotic nucleus is made up of nuclear membrane nuclear membranes पाए जाती है और nuclear membranes are two in number it is a double membrane structure that means that means outer nuclear membrane and inner nuclear membrane इसके अलावा क्या पाया जाता है nucleoplasm nucleoplasm fluid matrix होता है jelly like substance होता है जो की nucleus को target रखता है या फुला करके रखने में मदद करता है या उसके अंदर nuclear membranes उसके वज़े से fully spherical structure provide कराती है nucleus को then we find some entangled mass of the chromatin network which is called as the genetic material या symbol भाशा में बोले है तो DNA DNA जब cell divide नहीं कर रही होती है तो वो एक उल्शेवे उन के उन के गोले या thread like structure के रूप में electron microscope के अंदर हमें दिखाई देता है उसको हम chromatin material या chromatin network बोलते हैं परंतु जब cell divide होने के लिए तयार हो रही होती है तो ये chromatin material condensed होकर के गाड़ा होकर के rod shape structures के रूप में हमें दिखाई देने लगता है हम chromosome बोलते हैं ठीक है तो ये chromosome तभी आपको दिखाई देंगे जब cell जो है अपने आपको divide करने के लिए तयार कर रही है cell division के लिए प्रिपेर हो रही है बट अगर cell resting stage में है तो उस समय उसका nucleus chromatin network के रूप में हमें उलजे वे धागे के समान संरजना के रूप में या उलजे वे एक उन के गोले के समान जो उन जैसे उलज जाता है उस तरह का structure हमें nucleoplasm के अंदर देखने को मिलता है चौथा जो structure nucleus से related है वो मैंने आप से भी पहले भी बात की थी वह है nucleus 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 जो है वह एक dense nucleoplasmic material के रूप में एक material के रूप में एक corner पे nucleus जो है वो एक dense nucleoplasmic material के रूप में पाया जाता है और यह भी nuclear membrane से घिरा हुआ होता है तो यह तो बात हो गई nucleus के अंदर की nucleus true nucleus पाया जाता है तो इस तरह का जो structure जहां पर यह चारों components पाये जाते है यानि nuclear membrane nucleoplasm chromatin network और nucleus पाया जाता है ऐसा nucleus क्या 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 था true nucleus क्या था है एसे nucleus को क्या बोलेंगे है such a nucleus is known as true nucleus इसके बाद जो third component है cell का वह है cytoplasm तो cytoplasm दाया दाएड़ इस फ्लूइड matrix which is enclosed by plasma membrane plasma membrane से घिरा हुआ तरल jelly like substance जोता है वो cytoplasm क्यालाता है cell का अब इस cytoplasm material के अंदर बहुत सारी cell organelles पाये जाते हैं वह तमाम cell organelles कौन कौन से हैं उनके बारे बात कर रहें इसके अलावा वैक्योलश पाये जाते हैं जैसे आपने अमीबा के अंदर अगर आपने देखा हो तो food वैक्योल यह बनते रहते हैं जिसके दोरह वह अपने फूड को अंदर लेता है और दाइजस्ट करता है और जो तो बना करके अमीबा ऊस्मॉस के प्रॉसेस से सरांडिंग मीडियम में बाहर निकाल देता है तो इसी तरह से plant cells के अंदर बड़ा एक large vacuole पाया जाता है जबकि animal cells के अंदर हमने बात की थी कि छोटे-छोटे कई vacuoles पाये जा सकते हैं अधिक संख्या में vacuoles पाये जा सकते हैं देन इसके अलावा cell inclusions होते हैं तो एक eukaryotic cell के अंदर cytoplasm में आपको different type of cell organs जिनके बारे में हम अभी detail में पढ़ने जा रहे हैं यहीं पे और vacuoles और cell inclusions पाये जाते हैं समझ में आया पिटा तो यह थे हमारे cytoplasmics contents अब cell organs जो मैंने आभी आपको छोड़ दिये थे deliberately की अपन अभी इसके बारे में detail में बात करेंगे तो दो से दो सेल और दो सेल कॉंपोनेंस cito-plasmic components cell inclusions vacuoles के लावा बहुत सारे cell organs जो पाए जाते हैं वो क्या क्या है यह प्लैस्टीट स्टुरेंट्स बच्चों ध्यान से सुनना लाक्री प्लांट सेल्स के अंदर ही पाय जाते हैं प्लैस्टीट आर कि यह प्लैस्टीट जो ते यह बीग्ज और झालर औाष्म有人 के में पुछलोवत विए Osपिदिट सबस्युन आड ठाहरे ताहरे लुछुरोप्लाश की ताष्म होग RICH विए्यृ ciao गुं पारे प्नीचिन सरा धिंधि झा में पौतीस they are capable of synthesizing their own food so autotrophs are those organisms they are the green plants which synthesize their own food in the form of carbohydrates then chromoplast chromoplasts they are another type of chroma means color so they are other different type of colored pigments which impart different different other color different parts of the plants such as a stem leaves then flowers and seeds and other parts of the roots and all that so they you'll see that there are different parts which are different different in color so that is because of these different kind of different colored pigments like xanthophils carotenoids which impart different different colors like red arrow yellow orange different type of colors of the flowers these all are because of the presence of these different types of colored pigments called as the chromoplast then third one third type of plastics they are leukoplast that means they are colorless so there are colorless lip plastics also which do not take part in photosynthes photosynthesis also and they are white in color then another cell organe which is present in both plant cells as well as in animal cells it is endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum they are found attached to to the nuclear membrane and they are found freely floating in the sentence and again endoplasmic reticulum are of two types RER and SER we have now studied this we will talk about in detail then another important cell organeal is the Golgi complex Golgi complex is again helping in the packaging of certain substances then mitochondria which is a saucer shaped structure and it is known as the powerhouse of the cell it is again a membrane bound cell structure double membrane bound cell structure like plastics or like chloroplast then we have got ribosomes both 70s and 80s ribosomes are present centrosomes are found centrosomes are present and centrosomes they are taking part in cell division so they they are responsible in pulling the chromosomes to do different poles by the help of the spindle fibers and then lysosomes lysosomes you will learn that how these sac-like structures they help in basically cleaning of the cell structures they clean or they eat up or they phagocyte the they have because of they possess all these hydrolytic enzymes so they phagocyte or they eat up or they clean up the cell by eating up the worn out cell organelles peroxisomes these are another types these are another type of cell organelles which are present and spherosomes so these are the few other cell organelles which are present in eukaryotic cells but except ribosomes all other these cell organelles they are found absent in prokaryotic cell i repeat cell i repeat all these cell organelles except ribosomes 70s ribosomes all these cell organelles which you have learned just now in eukaryotic cells are found absent in prokaryotic cell so this is one of the very very important differentiating point between prokaryotic cell and the eukaryotic cell so here we talk about the plasma membrane so plasma membrane is in every cell in the body is enclosed by a cell plasma membrane which encloses all the components of the cell including cytoplasm and the embedded other cell organelles which we talked about just body is enclosed by a cell membrane or plasma membrane now जैसा कि जैसा कि आप यहां पे इस cell membrane का या plasma membrane का structure देख रहे हैं यहां पर यह जो plasma membrane है यह दो layers proteins की उससे phospholipid layers से मिलके बनी होती हैं layers से मिलके बनी होती हैं this is the top layer यह वाली उपर वाली layer है जिसमें यह इसके heads हैं these are the hydrophilic heads यह hydrophilic heads हैं and these are the hydrophobic tails तो यह इस तरह के और यह नीचे वाली layer है this is the hydrophilic philic heads and hydrophobic tails तो यह bilipid layer की बनी होई lipid की दो layer की बनी होई membrane होती है और इसके बीच बीच में आप यहाँ पर देख रहे हैं this is the cell membrane receptor proteins यह receptor proteins हैं या integral membrane proteins हैं अंदर वाली membrane के बीच में पाएवे धसेवे जैसे कि आप यह समझ सकते हैं जैसे cake के अंदर आपने cherries देखी हैं कुछ cherries जो हैं वो उपर की तरफ निकली वही होती है केक के surface पे और कुछ cherries जो हैं जब आप केक अंदर depth में खाते हैं तो वहाँ पर depth के अंदर बेख वही होती हैं तो इसी तरह से proteins जो होते हैं वो इन plasma membrane के इस bilipid layer के अंदर embedded होते हैं धसे वे पाए जाते हैं यह protein molecules यह extrinsic proteins कहलाते हैं बाहर की तरफ दिखाए देने वाले और जो अंदर की तरफ integral membrane के अंदर पाए जाते हैं अंदर होते हैं वो intrinsic proteins कहलाते हैं तो हमने देखा कि यहां पर यह जो plasma membrane का structure जिसको की सिंगर निकलसन ने दिया था उनके यह hydrophilic heads यह देख रहे हैं आप यह उपर की तरफ यह cream color के hydrophilic heads दिखाई दे रहे हैं जैसे और इसके नीचे यह long tail like जैसे की thread like structure जो white color के दिखाई दे रहे हैं यह क्या है इस आर hydrophobic tails hydrophobic tail means they are made up of long chain of hydrocarbons which are not soluble in water insoluble होते हैं यह so these are these hydrophobic tails they are hydrophilic heads they are water soluble अब इसके अलावा plasma membrane के अंदर आपको cholesterol particles पाये जा सकते हैं carbohydrate sugar chains देखने को मिल सकती है और यह by lipid layer के अंदर embedded glycoproteins glucose और प्रोटीन ग्लाइक यानि carbohydrates और प्रोटीन के complex substances से बने जो material compounds होते हैं उनको glycoproteins बोलते हैं वो पाये जाते हैं इसके अलावा यहां पर यह देखिए peripheral membrane proteins भी पाये जाते हैं जो की periphery पे membrane के उपर पाये जाते हैं surface पे पाये जाते हैं तो यह peripheral membrane proteins क्यलाते हैं इसके अलावा आपने याप यह hydrophilic heads और hydrophobic tail को तो देखी लिया तो यह इस तरह से एक layer यह जो purple color की उपर दिखाई दे रही है एक layer यह होती है lipid की और एक layer की lipid की यह नीचे वाली होती है और दोनों phospholipid से बनके भी नहीं होती हैं इसलिए दो रहती हैं इसलिए इनको हम phospholipid by layer by मतलब 2 और layer मतलब परत तो दो रही परत की बनीवी phospholipid layers पाई जाती हैं जो की हमारी plasma membrane को या cell membrane को constitute करते हैं तो यह model जो था यह hypothesis singer Nicholson नाम के विज्ञानिक ने दी थी और इनके बारे में हम अभी थोड़ा और आगे अगली slide में भी बात करेंगे तो cell membrane जो है उसका कारे क्या होता है cell membrane separates the material outside the cell extracellular from the material inside the cell that is intracellular अब देखिए यहाँ पर दो terminologies यूज़ के गई है extracellular और इंका देखिए extra का मतलब बाहर cellular cellular मतलब cell के तो cell के बाहर जो चीज़ पाई जाती है वह extracellular material कहलाएंगी सपोस्स जैसे कोई aquatic amoeba है या कोई aquatic cell है aquatic organism है तो उसके लिए जो extracellular material हुआ वह क्या हुआ पॉंड का लेक का water हुआ वह extracellular हुआ intracellular material means within the cell inside the cell जैसे cytoplasm cell organelles पाई जा रहे है तो यह क्या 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 लाएंगे intracellular material क्या लाएंगे समझ में आ रही है बच्चों तो cell membrane जो है इस तरह से separate करती है किसको cell के बाहर environment में पाए जाने वाले material को cell के अंदर पाए जाने वाले material से separate करती है एक तरह के barrier की तरह एक तरह के partition के तरह एक तरह के curtain के रूप में दोनों mediums को यह extracellular medium को intracellular medium से अलग करने में separate करने का काम करती है समझ में आया बच्चों any questions any queries you can raise in at the end of the session आप अभी इपने questions को अपनी queries को note करते चलिए आपके questions और queries सब answer कर दिये जाएंगे बिटा answer कर दिये जाएंगे बिटा ठीक है अभी आप यहां पर ध्यान से समझिए कि यह जो terminologies हम use कर रहे हैं जैसे extracellular, intracellular ठीक है ना इनका क्या मतलब होता है यह कैसे इनसे हमें क्या इनका क्या correlation है आपस में तो यह सारी terminologies को समझना और अच्छे से पहचानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है तो अब हमने देखा कि यह जो plasma membrane या cell membrane है वह बाहर के material को सेल के बाहर वाले atmosphere को सेल के अंदर वाले atmosphere से अलग करने का partition की तरह काम करती है और एक तरह की जिली होती है يühren झीक है ना , जो कि दू लिपिड वसमेपर के अपर फॉस्फो नयगा फॉस्फो नया और फॉस्फो निएर से मिलकर के बनी होती है और वीच वीच में इस and out of the cell अब इसके अलावा इस प्लाजमा मेंब्रेन का और क्या काम होता है यह सेल की integrity को maintain रखती है यानि सेल के अंदर कोई भी चीज ऐसी जो सेल के लिए नुकसान दायाक है वो अंदर नहीं आ सकती प्लाजमा मेंब्रेन के थ्रू को करके या कोई ऐसी चीज जो सेल के लिए यह जादर जरूरी है आवश्यक है वो सेल के अंदर से सेल के बाहर नहीं जा सकती तो इस तरह से यह जो प्लाजमा मेंब्रेन है यह सेल की एक पटिकलर integrity का मतलब है सेल के अंदर जो आवश्यक इट्मोस्फियर ए उसको बनाके रखने में मदद करती है मदद करती है और सेल के अंदर से वो ट्रेफिक को रोड के उपर कंट्रोल करती है कि कोई बड़े बड़े ट्रक वो छोटी कॉलोझी के अन्दर नहीं जाने चाहिए या एक इसे डेंस यहां पर चोटे रहते हैं या खेलते हैं यहां पर पर चोटा traffic चल रहा है लोग scooter पर cycle पर चल रहे हैं मार्केट लगा हुआ है तो तो फाह पर तो ठीक उसी प्रकार थीक उसी प्रकार प्लाजमा मेंब्रीन भी एक सरा के गार्ड के रूपर सेल के अंदर से बाहर क्या चीज जा रही है क्या जानी चाहिए क्या नहीं जानी चाहिए इसी तरह सेल के बाहर से अंदर क्या चीज आनी चाहिए क्या आ सकती है उसको कंट्रोल करती है this is called as the controlling of the passage of the materials inside to outside the cell and outside to inside to inside the cell vice versa समझ में आया ठीक है इसके आगे का हम next slide में देखते हैं कि कैसे plasma membrane हमारे लिए so we will talk more about plasma membrane हम plasma membrane के बारे में अभी और जनकारी हासिल करते हैं तो plasma membrane जैसे हमने देखा एक तरह के partition wall की तरह होती है एक तरह की एक तरह की membrane होती है covering membrane होती है जो किसको cover करती है cell organelles को और cytoplasmic contents को और enclose करती है cover करके रखती है और इस तरह से cell को protect करने का काम करती है तो जिते भी materials होते हैं cell के अंदर they must have access to the cell membrane यानि की cell boundaries और cell boundaries के touch में रहते हैं और they are required for needed exchange so all materials within a cell must have access to the cell membrane for the needed exchange यानि जितने भी cell के अंदर पाए जाने वाले materials है वो cell membrane के उन सबका cell membrane से संपर्क बना रहता है ताकि वो उनके अंदर जो चीज़ उनको चाहिए वो बाहर से exchange हो करके आ सके या अंदर से बाहर जा सके और बाहर से अंदर उनके आवश्यक्ताओं की diffuse होकर के cell के अंदर ले लिया जाता है जो cell के components की नीड होती है वो fulfill कर ली जाती है now the cell membrane is a double layer of phospholipid biomolecules तो जैसा हमने देखा कि अभी पीछे वाले diagram में कि cell membrane जो होती है वो एक दोरे layer की बनी हुई यानि two layers की बनी हुई phospholipid molecules से बनी होती है तो phospholipid molecules की double layer जो है वो मिल करके दूसरे शब्दों में हम बोने तो वो cell membrane या plasma membrane को constitute करते हैं यहां इस diagram में आप देखिए यह mustard color के आपको यह hydrophilic heads दिखाई दे रहे हैं और यह नीचे tail like hydrophobic tails दिखा रही है यह upper layer है phospholipids की और यह दूसरी नीचे वाली lower layer है तो upper layer और lower layer दोनों को मिला करके double layer of phospholipids बोला गया है तो यह आप देख रहे हैं water molecule है जिसमें this is the oxygen और यह दो green जो है वो hydrogen के atoms है तो दो molecules दो atoms hydrogen के एक atom oxygen के साथ जुड़ करके purple color वाला oxygen है और green color वाले hydrogen है तो यह water molecule को दर्शाया गया है कि कैसे phospholipid bilayer से यह water molecules जो है वो बाहर के atmosphere से cell के अंदर आ रहे हैं देख रहे हैं अब cell के अंदर आ गया यह water molecule जो cell के बाहर था यानि extra cellular materials जो है वो cell के अंदर transport हो रहे हैं through plasma membrane and this plasma membrane is made up of by phospholipid bilayer ठीक है तो इस तरह से water का conduction हुआ इसके transporter genes पाए जाते हैं जो बड़े macromolecules जैसे की glucose उनका transport जो है इन 40 channels के द्वारा या phospholipid bilayer के द्वारा संभव नहीं है वहां से यह अंदर नहीं आ सकते ठीक उसी प्रकार से आप समझ लीजें जैसे किसी मच्छर जाली किसी विंडो के अंदर अगर जो वायर लगी हुई है तो उससे कोई बर्ड या कोई वैस्प या कोई बटरफ्लाई अंदर नहीं आ सकता उसके लिए आने के लिए उसको क्या चाहिए एक प्रॉपर चैनल चाहिए जैसे अगर हमें अंदर आना है रूम के और विंडो में अगर लगा हुआ है तो हम किसा हैंगे डोर के द्वारा एक तो वह हमारे लिए क्या एक ट्रांसपोर्टिंग चैनल यह तो ठीक इसी कि प्रकार से अंदर जो मैक्रो मालिक्यूल्स होते हैं बड़े मॉल्क्यूल्स होते हैं जिनका ट्रांसपोर्ट इस फ्सफोलेट बाइलेयर के द्वारा नहीं हो सकता संभव नहीं है उनके द्वारा ये इनका ट्रांस्पोटेशन संभा है इसके अलावा कुछ specific channels पाया जाते हैं जिनके through कुछ specific substances जैसे आप यहां देख रहे हैं यह sodium channel दिखाई गई यह red color से तो यह sodium channels के through केवल sodium ions का ही movement cell के बाहर से cell के अंदर संभाव है कोई और दूसरा जाने तक की potassium ions भी जो हैं वो इस channel से अंदर नहीं आ सकते तो यह वेरी वेरी specific तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि यहां पर specific channels पाया जाते हैं specific ions specific substances के in and out और out to in transport के लिए तो यहां पर हम देखते हैं कि sodium ions का influx जो है वो आउटर या नहीं के external medium से cell के अंदर internal medium में संभाव है through these sodium channels यहां तक समझ में आ गया वेटा इसी तरह से carbon dioxide जो है वो भी इन water molecules के तरह phospholipid bilayer से diffuse होकर के cell के बाहर से अंदर और अंदर से बाहर जा सकती है so proteins in the cell membrane provide structural support अब यह जो embedded proteins आपने देखे cell के plasma membrane के बीच बीच में पाया जाते हैं यह structural support देते हैं structural support का मतला जैसे हमारे body के अंदर skeleton पाया जाता है जिसके कारण हमारे hands हमारे legs एक particular shape के दिखाई देते हैं या एक particular उनको mechanical support structural support मिलता है framework देता है हमारा endoskeleton उनको ठीक उसी प्रकार से यह protein जो हैं वो cell membrane को एक particular support structural support देने का काम करते हैं और इसके साथ-साथ materials के passage के लिए materials के cell के अंदर से बाहर और बाहर से अंदर transportation passage के लिए channels का निर्मार भी करते हैं या नी रास्ता बनाने का काम भी करते हैं इसके अलावा एक प्रोटीन एक एसे रिसेप्टर साइट्स प्रोटीन है वो रिसेप्टर साइट्स की तरह भी कारी करते हैं और यह फंक्शन एस carrier molecules और इस तरह से उनका कारी जो है वो एक carrier molecule carrier क्या काम करता है जैसे trucks बस यह क्या carry करते हैं goods और passengers को carry करते हैं एक destination से दूसरे destination yes or no तो ठीक उसी प्रकार से यह molecules जो हैं यह cell के बाहर जो substances मौजूद हैं और जिनकी cell को जरूवत है उनको बाहर से बाहर से अंदर की तरफ carry करते हैं या transport करते हैं और इसी प्रकार या carbon dioxide है या यूरिया है या जो है nitrogenous-based substances and toxic substances and drug metabolites है इन सब को सेल के बाहर फैंकने में या बाहर दिसकार्ट परने में या बाहर उनको excrete out करने में मदद करते हैं और वहां से यह carry out हो करके they are given to different respective organs from where they are excreted out जैसे कि carbon dioxide is delivered to lungs or alveoli from which they are released back into the atmosphere so they provide identification markers also तो यह इनका जो function होता है वह substances को cell के बाहर से अंदर या अंदर से बाहर carry करने का कारे करते हैं then term cell membrane सबसे पहले पहले जो word cell membrane use की थी वो नागेली नाम के और या क्रेमर नाम के विग्यानिकों ने यह word यानि की यह term cell membrane 1885 में nagely रखत था याllo लाशम्रेन रखता। या chicken nerve रखता था Creative प быстро 1931 तो नाम phzung नाम plasma पाइजाने वाली मेंब्रेन और बाद में पॉवल ने इसका नाम प्लाजमा लेमा या प्लाजमा मेंब्रेन रख दिया So now we are going to talk about the fluid mosaic model Fluid mosaic model of the structure of the cell membrane that was proposed by S.J. Singer and G. Nicholson G. Nicholson और S.J. Singer नाम के दो विज्ञानिकों ने 1972 में ये structure of cell membrane प्रपोस किया था या fluid mosaic model को प्रपोस किया था and it was the most acceptable model of cell membrane यानि जितने भी models जो हैं cell membrane के structures प्रपोस किये गए अलग-अलग विज्ञानिकों के द्वारा उट पे से यहां हम सबसे जो सर्मान या सबसे जादा ख्याती प्राप्त acceptable, most acceptable model of cell membrane था वो था fluid mosaic model and this model of plasma membrane or cell membrane was given by S.J. Singer and G. Nicholson in 1972 और इस model के accordingly क्या होता है इस model के accordingly lipids are arranged in two layers called as the lipid bilayer यह आप देख रहे हैं उपर एक यह layer पाई जा रही है और एक यह दूसरी नीचे layer पाई जा रही है जिसके hydrophilic heads जो हैं वो उपर की तरफ और नीचे वाली के नीचे की तरफ point out कर रहे हैं तो इस तरह से और इनके नीचे इनके hydrophobic tails हैं तो यह lipid bilayer के रूप में दो layers में arrange होते हैं इसलिए इनको lipid bilayer बोलते हैं and proteins are arranged in the mosaic manner और इनके अंदर proteins बीच-बीच में embedded होते हैं और arranged होते हैं जैसे मोजाइक का फर्ष होता है बीच-बीच में इसके marble के दाने होते हैं और इस तरह से proteins इनके अंदर embedded होते हैं आप यह समझ लीजे कि के अंदर चैरी जो हैं embedded होती है ठीक इसी प्रकार से यहां पर इसमें proteins embedded होते हैं लिपेड लेयर के अंदर so lipid layers forms highly viscous fluid lipid layers होती है यह highly viscous fluid like layer बनाती है और यह दो टाइप के proteins molecules जिनकों कि हम intrinsic proteins या और दूसरे extrinsic proteins बोलते हैं उनके द्वारा यह organize होती हैं उनके द्वारा mosaic manner में यह लगी होती हैं intrinsic proteins कौन से होते हैं intrinsic proteins वह होते हैं जो embedded होते हैं lipid by layer के अंदर completely या incompletely कहने का मतलब है intrinsic proteins जो हैं they are completely और incompletely embedded embedded का मतलब धसेवे होते हैं थोड़े से partially या तो उपर निकले होंगे बाकी या पूरे अंदर या पूरे अंदर ही by lipid layer के अंदर जैसा आप इसमें diagram में देख रहे हैं कि lipids जो हैं वह इन by lipid layer के अंदर धसेवे हैं completely दूसरी तरफ extrinsic proteins जो जो superficially पाये जाते हैं उपर की तरफ बाहर निकले होते हैं जैसे कि tips of the icebergs समुद्र के अंदर जो icebergs दिखाई देते हैं उस तरह से यह बाहर extrinsic proteins बाहर निकले वे दिखाई देते हैं जो की ऐसा माने अगर हम की जो फॉस्फो लेपिड का यह सी है फॉस्फो लेपिड बाइले लेयर का सी है तो इसके अंदर extrinsic proteins जो है icebergs की तरह है तैरते वे दिखाई देते हैं तो इसको हम extrinsic proteins बोलते हैं जैसा कि आपको यहां पर सेल के इस डाइग्राम में इस डाइग्राम में दिखाया गया है this side is the outside of the cell and this side is the inner side of the cell so यह जो plasma membrane की आप डाइग्राम देख रहे हैं this is the flex it is flexible in nature of protein and this model is known as fluid mosaic model क्योंकि यह model जो है fluid mosaic model क्यों क्यालाता है क्योंकि अपने flexible nature के कारण यह model fluid mosaic model क्यालाता है जिसको singer and Nicholson नाम के विज्ञानिक ने 1972 में proposed किया था या दिया था समाझ में आया so this is how we can see that 75 percent of this membrane is the is made up of phospholipids and remaining in addition to that is the intrinsic proteins then cholesterol particles polysaccharide particles these are other particles which can be seen in this inside the plasma membrane clear so outer side is the surrounding medium medium in which the cell is in there floating and inner side of this plasma membrane there is a cytoplasm so this is the most acceptable model as on date regarding the structure of the cell membrane clear so students let's now talk about the permeability so now where you now understand that the plasma membrane acts as a semi permeable membrane and what is the permeability means now permeability means that this plasma membrane either allows or restrict entry of certain substances inside the cell or outside the cell that means plasma membrane is the membrane which either allows certain substances to move from outside environment into the inside environment of the cell or vice-versa that means from the intel to the surrounding medium of the cell that can be the water of the pond यानि की कहने का मतलब ये है बेटा की plasma membrane जो है वो एक ऐसी जिल्ली है जो कुछ पदार्थों को या कुछ substances का बाहर surrounding medium से cell के अंदर movement को permit कर सकती है करती है और कुछ को रोक देती है इसी तरह से और कुछ को रोक देती है इसी तरह से cell कुछ substances जो cell के अंदर से बाहर भेजे जाने है उनको permit करती है या उनको रोकती है तो इस तरह से यह जो behavior है cell का यह selective permeable behavior या semi permeable membrane का behavior kind of permeability के बारे में बात करेंगे permeability का मतलब होता है कि किसी substance का उसके एक medium से दूसरे medium के अंदर movement को या तो permit करेगा या उसको रोकेगा तो उसको अगर वो अंदर जाने दे रहा है किसी substance का movement across the membrane हो रहा है तो वो permeability हो रहा है तो वो permeability कहलाता है और अगर नहीं होने दे रहा है तो वो impermeability कहलाता है अब हम देखते हैं कि permeability के कितने प्रकार होते हैं या how many types of permeability is possible और simply we will be learning about in this slide kinds of permeability तो kinds of permeability में क्या क्या है पहला है let us talk about what do we mean by impermeable तो impermeable substances क्या होते हैं membrane या impermeable membrane कौन सी होगी membrane which does not allow to pass through it both solvent and solute molecules वो impermeable कराएगा उसका example क्या है membrane it is not allowing any substance neither the solvent nor the solute to move either from either inside from outside nor from inside to outside यानि कि अगर ऐसी कोई membrane जैसे की cuticle layer है जो किसी भी substance को cell के through cell के अंदर बहार से नहीं जाने दे रही है और ना किसी चीज़ को बहार से अंदर आने दे रही है तो ऐसी layer क्या कहलाएगी impermeable layer कहलाएगी इसका example क्या है cuticle layer which is found on the epidermal layer of most of the leaves leaves के dicotylymous plants की leaves के उपर एक epidermis के उपर एक वैक्सी लेयर पाई जाती है जो की impermeable होती है और उस लेयर का नाम है cuticle layer दूसरा semi permeable membrane अब semi permeable membrane क्या करती है या कौन सी होती है semi permeable membrane allows to pass only solvent but not the solute particles through it यानि semi permeable membrane के त्रू केवल solvent के particles ही आर पार आ जा सकते हैं जैसे की water molecules water क्या है solvent है और उसमें dissolved अगर कोई ions है molecules हैं वो त्रू अंदर बाहर से अंदर नहीं जा सकते हैं अंदर से बाहर नहीं आ सकते त्रू सैयमी तो ऐसी membrane cela किलाएगी semi permeable membrane किलाएगी इसका example क्या होगा artificial vapor membrane यह membrane क्कौनसी क्या यह ember अब permeable membrane कौन सी होती हैं अगर membrane if a membrane allows to pass both to pass both solvents as well as solute molecules through it freely as permeable membrane जैसे primary cell wall तो अगर कोई membrane freely solvent के और solute के molecules को आर पार यानि की बाहर से अंदर और अंदर से बाहर आने जाने देती है तो ऐसी membrane permeable membrane क्यलाएगी तो ऐसी membrane permeable membrane क्यलाएगी जैसे example क्या है primary cell wall last में selectively permeable membrane selectively permeable membrane कौन सी होगी if a membrane allows penetration of solvent freely but selects the passage of specific solute particles ऐसी membrane जो केवल solvent को तो अंदर freely अंदर से बाहर या बाहर से अंदर आने जाने देती है बट जो solute particles हैं उनको select करके ही अंदर से बाहर या बाहर से अंदर transport कर सकती है तो ऐसी मेंबरीन क्या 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 लाएगी और ऐसी मेंबरीन वो क्या है plasma membrane इसलिए क्योंकि plasma membrane जो है solvent particles को जैसे water particles को तो freely बाहर से अंदर अंदर से बाहर आने जाने देती है बट जो solute particles हैं या molecules के particles हैं उनको selectively भेजती है कुछी particles जो है selectively वो cell के अंदर आ सकते हैं अंदर से बाहर जा सकते हैं तो इस प्रकार का behavior plasma membrane का selectively permeable membrane कहलाता है ठीक है और इसी लिए हम plasma membrane को selectively permeable membrane भी बोलते हैं कि यहां तक समझ में आ रहा है आपको तो इसको पिटा एक हम दूसरे example के द्वारा भी समझ सकते हैं सपोज अभी समझ सकते हैं सपोज एक किसी कोई कमरे के अंदर एक विंडो है और विंडो के अंदर अगर हम ग्लास की शीट लगा दें या हम दर्वाजा लगा दें लकड़ी का तो उसके त्रू कुछ भी चीज अंदर बाहर नहीं आ सकती अगर कांच लगा दिया हमने सपोज तो कांच से केवल रोशनी अंदर आ सकती है सकती है डस्ट अंदर नहीं नहीं आ सकती हवा नहीं अंदर आ सकती कोई मच्छर नहीं अंदर आ सकता कोई मक्षी नहीं अंदर आ सकती तो ऐसा कि इसी यह क्या खिलाएगी यह इंपर्मीवेल हो गई इंपर्मीवल कि historical में वाला आ एक इस तरह की जगे क्या हम उसकी जग Requ as one the limit को उकूल देखा दूसरा अब उसमें क्या होगा कि उसमें से solvent particles तो आ सकते हैं सपोस जैसे छोटे छेद वाली अमने मच्छर जाली लगा दी तो उसके अंदर से हवा आ सकती है पानी आ सकता है डस्त आ सकती है सब्सक्राइब ना तो उसमें मच्छर आ सकते हैं ना मक्की अंदर आ सकती है ना पर्टिकल यह अंदर आ सकते हैं इंट्री रेस्टिक्टिड होती है तो ऐसी मेंब्रेन सेमी पर्मेबल मेंब्रेन क्या लाइगी जिसका एक्जाम्पल हमने यहां आर्टिफिशल वेपर मेंब्रेन तीसरा पर्मेबल मेंब्रेन का क्या मतलब हुआ कि जैसे सपोस अब इसकी जगे हम रहे मोटे ज्रूप जाली लगा दें जिसमें से चिडिया बी अंदर आ सकती हैं लिजर्ड भी अंदर आ सकती हैं हवा पानी डॉस्ट मच्छर मख्फी सब अंदर आ सकते हैं तो ऐसी मेंब् भी आ सकता है एंदर आ सकता है सेल के और से के अंदर से बाहर भी जा सकता है वाइस वर्सा तो ऐसी मेंब्रेन ट्राइम्जी अर्मान केवल selected solvent के molecules को तो freely अंदर बाहर जाने सकती है transport कर सकती है बट जो दूसरे solute particles है या ions है molecules है उनका movement या तो रेस्टिक कर देती है actively जो कुछ particles या कुछ solute ही उसके through आर पार अंदर से बाहर या बाहर से अंदर आ जा सकते हैं तो ऐसी membrane selectively permeable membrane हो गई जिसका example हमने plasma membrane देखा now after learning about this permeability and types of types of permeable membranes now we will be talking about the functions of the plasma membrane plasma membrane क्या-क्या functions perform कर सी है तो listing down those functions first of all plasma membrane acts as a mechanical barrier plasma membrane जो है वो mechanical barrier mechanical barrier की तरह काम करती है and protects the internal contents of the cell तो ठीक उसी प्रकार जैसे कार का गेट कार के अंदर बैठ करके बंद कर लेती हैं तो वो क्या करता है आपको बाहर के environment से protect करता है अंदर डस नहीं आने देता पानी नहीं आने देता और जो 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 बाहर का जो environment उससे बिलकुल आपको protect करके रखता है yes or no तो इस तरह से इसी प्रकार से plasma membrane भी जो है वो mechanical barrier की तरह internal cell contents को protect करने का काम करती है दूसरा function क्या है cell plasma membrane का plasma membrane और cell membrane provides a definite shape to the semi-fluid contents of the cell cell के semi-fluid contents को एक particular shape provide कराने का काम भी plasma membrane करती है ठीक है now third one is the permeability जिसके बारे में अभी अपन ने इतनी बात की permeable nature it allows the movement of small ions and molecules in and out of the cell अभी हमने बात की प्लाजमा membrane जो है वो semi-permeable membrane होती है तो इस प्रकार वो कुछ चुनिंदित या selective selective substances को molecules को selective substances को molecules को ions को cell के अंदर से बाहर या cell के बाहर से अंदर आने में मदद करती है या उनको permit करती है then next function of the cell membrane or plasma membrane is recognition so recognition sites and center of attachment यानि कि plasma membrane के ऊपर कुछ ऐसे surfaces कुछ ऐसे recognition sites मौझूद होती हैं जिस पर कुछ substances attach हो सकते हैं जैसे उधारन के तौर पर insulin receptors पाये जाते हैं insulin receptors मतलब जैसे दर्वाजे के ऊपर lock होता है चाबी लगाने के लिए ठीक उसी प्रकार से plasma membrane के ऊपर कुछ recognition receptors होते हैं say for example insulin आया और insulin cell से आकर के bind हो रहा है तो वह किस पे bind होगा आकर के insulin receptor पे आकर के bind होगा यह कहां पाया जा रहा है cell plasma membrane की surface पे तो इस तरह के attachment के लिए इनके surface पे plasma membrane की surface पे कुछ recognition sites पाई जाती हैं जैसे मैंने example दिया अभी आपको insulin का इसी तरह से दूसरे enzymes के लिए भी यहां पर receptors होते हैं तो they help in tissue formation distinction of foreign substances and defense against microbes तो इस recognition ability के कारण यह tissue formation में मदद करती है इसके साथ साथ जो toxic substances है foreign materials है foreign substances है toxin है या जो antigens है उनको enter होने में से रोकती है और इस तरह से जो दूसरे microbes है harmful bacteria है harmful viruses है उनको cell के अंदर ना आने देती है और इस तरह से defense mechanism का काम करती है ठीक है ना it acts like a soldier it acts like a barrier तो इस तरह से यह recognition sites जो है केवल उनी substances को अंदर बाहर आने देती है उनको attach होने देती है जिनके receptors पाये जाते हैं ठीक है so this is the one very important feature and function of the plasma membrane after that cell continuity what do you mean by cell continuity यानि plasma membrane जो है वो adjacent cells के साथ और दूसरी cells के साथ junctions बनाती है यानि एक जैसे आपने देखा होगा कि एक train का डबा दूसरे train के डब्बे से वो बीच में जो link का passage होता है channel से जुड़े रहते हैं तो plasma membrane जो है वो पास वाली cells से आपस में दो cells को cell junctions को cells junctions को plasma or decimata के तुरू जोड़ने का काम भी करते हैं और इस तरह से cells जो हैं दूसरी cells से मिलकर के cell continuity बनाती है इसके अलावा दूसरा और function क्या है plasma membrane का specialization specialization means it gets modified to performance जैसे absorption in microvilli specialization का मतलब होता है जैसे आपने doctors को देखा होगा कोई doctor जो है वो हड़ी रोग विशेशग्य होता है कोई बाल रोग विशेशग्य होता है कोई कानना गला रोग विशेशग्य होता है तो यह क्या है यह specialization है यानि कि इन्होंने एक पटिक्लर सेग्मेंट के अंदर अपना विशेशग्यता का अपनी विशेशग्यता का उन्होंने super specialization कोर्स किया होता है तो इसी तरह से जो यह plasma membrane है यह modify होकर कि यह क्या काम करती है अलग-अलग functions perform करने में करने में उनको मदद करती है जैसे उधारन के तौर पर जब हमारी इंटेस्टाइन की जो प्लाज्मा membrane है वह microvilli यानि की super fine finger like projections के अंदर divide हो जाती है जिससे की absorption जो है कई जादा बढ़ जाता है तो इस तरह के modified modified रूप में कई जगे यह अलग-अलग तरह से modify होती रहती है और अलग-अलग different functions perform करती है तो इस ability को plasma membrane के हम specialization बोलते हैं जिसके कारण हमारे different different organs जो है अलग-अलग तरह के functions को perform करने के लिए specialized होते हैं हमारा भोजन जो है absorption होता है और यह nutrients फिर blood के थुरू हमारे तमाम body parts को cells को कहुंच जाते हैं next another important function of plasma membrane is membrane is endocytosis endocytosis का मतलब क्या हुआ endo means under cytosis means cell तो cell के किसी चीज़ को किसी भी substance को किसी पैदार्थ को cell के अंदर लेना endocytosis कहलाता है जैसे आपने अमीबा में है जब हम nutrition पढ़ेंगे तब आप उसमें देखेंगे कि भोजन को food तब आप उसमें देखेंगे कि भोजन को food particle को अमीबा अपने pseudopodia से engulf करके cell के अंदर ले लेता है और इस तरह से भोजन को ग्रेंड करना अमीबा के द्वारा surrounding medium से यह process endocytosis कहलाता है वहीं दूसरी तरफ जो भोजन पचने के बाद यानिकि जो undigested food matter होता है वो वेक्योल बना दिया जाता है एक्स्क्रीटरी वेक्योल बनता है अमीबा में और यह undigested food matter दुबारा surrounding medium में cell के बाहर osmosis के process से release कर दिया जाता है तो इस process को यहनिकि किसी भी substance को exocytosis exocytosis exo means बाहर cytosis means बाहर cell के बाहर निकाल दिया जाना exocytosis कहलाता है तो plasma membrane कैसे endocytosis exocytosis में कैसे मदद करती है क्योंकि plasma membrane का अभी हमने पढ़ाता flexible nature होता है because it is fluid like substance तो plasma membrane fluid like substance होने के कारण flexible होती है तो इस तरह से यह cell को food को engulf करने engulf मतलब घेर करके और cell के अंदर digest करने ले लेना उसको engulfment बोलते हैं तीक है इसको endocytosis भी बोलते हैं और दूसरे substances foreign particles जैसे कोई toxic substances हैं या कोई bacteria है या कोई bacteria है तो उनको भी engulf करकर के और external environment से ले लेती हैं इस process को हम endocytosis बोलते हैं जैसे मैंने आपको भी example amoeba के food particle को ingest करने का बताया और exocytosis इसके विपरीत है यानि undigested molecules भार सेंख दिये जाते हैं या निकाल दिये जाते हैं या निशकासित कर दिये जाते हैं या दूसरे शब्दों में those undigested particles or molecules which are not required by the cell they are thrown out or diffused out of the cell by the plasma or through the plasma membrane and this process is called as exocytosis or through the plasma membrane and this process is called as exocytosis जैसा मैंने आपको amoeba का example लेके अभी बताया था नेक्स इंपॉर्ट इंपॉर्ट फंक्शन of plasma membrane is definitely osmosis osmosis क्या है it occurs due to the presence of tiny water channels in the plasma membrane from their zone of high concentration to zone of low concentration through a semi permeable membrane is called as osmosis so plasma membrane is definitely a semi permeable membrane selectively permeable membrane so it so the movement of tiny water particles through the plasma membrane as my membrane takes place and this is this is why the plasma membrane also serves the function of osmosis then active impressive transport these are the another very important functions of plasma membrane so different types of molecules they are transported through plasma membrane in active transport हम उसको बोलते हैं जब किसी transportation में चाहे वो plasma membrane के बाइलिपेड लेयर के थ्रू हो रहा हो या किसी embedded proteins के थ्रू हो जिसमें ATP का exhaustion होता हो या ATP का breakdown होता हो तो ऐसे transportation को जिसमें ATP के breakdown से कोई भी सबस्टेंस सेल के बाहर से अंदर या अंदर से बाहर transport किया जाता है मूव किया जाता है उसको हम active transport बोलते हैं तो इसमें बहुत सारे ऐसे intrinsic और extrinsic proteins involved होते हैं दूसरा है passive transport transport होता है जिसके अंदर किसी भी ATP का कोई breakdown involved नहीं होता कोई ATP जो है उसमें खर्च नहीं होता तो ऐसे transport को हम जहां पर substances का movement cell के अंदर बाहर से अंदर या अंदर से बाहर बिना किसी ATP के exhaustion के बिना किसी ATP के expense के expense के होता है तो वो क्या कहलाता है passive transport कहलाता है I hope you all are getting this so this finishes the functions of the plasma membrane and now we are going to talk about in the next slide we are going to talk about